हेलो दोस्तों, RAS प्रारंभिक व मुख्य परीक्षा की तैयारी करने वाले सभी युवागण का BAGDWA EDUCATIONAL PlATFORM में हार्दिक स्वागत है। आप सभी के लिए नवीनतम पाठ्यक्रम पर आधारित विस्तृत व्याख्या व विश्लेषण पर आधारित टेस्ट सीरीज प्रतिदिन 25 क्वेश्चन से आपको रूबरू करवाया जाएगा, जो प्रारंभिक परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगे। और शाम के टाइम आपको ये बताया जाएगा कि मुख्य परीक्षा में आपको अच्छे अंक अर्जित करने के लिए किस प्रकार राइटिंग करनी है। इस यूट्यूब चैनल के द्वारा आपको ये सिखाया जाएगा कि किस क्वेश्चन को कम टाइम में आप किस तरह से अटेम्प्ट कर सकते हैं। 25 क्वेश्चन डेली आपको रूबरू करवाए जाएंगे। 5 क्वेश्चन मुख्य परीक्षा के लिए आपको शाम के टाइम कॉपी के अंदर रिटर्न डाउन किस तरह से करना है इसका रूबरू करवाया जाएगा। इसका डिटेल सॉल्यूशन पढ़ने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करेंगे तो आप सभी 25 क्वेश्चन और प्लस में मुख्य परीक्षा के 5 क्वेश्चन का डिटेल सॉल्यूशन पढ़ सकते हैं। आप सभी के लिए है जमीर जिंदा रख कबीर जिंदा रख, जमीर जिंदा रख कबीर जिंदा रख, सुल्तान भी बन जाए तो दिल में फकीर जिंदा रख, सुल्तान भी बन जाए तो दिल में फकीर जिंदा रख, हार जाए चाहे जिंदगी में, हार जाए चाहे जिंदगी में सब कुछ, मगर जिंदगी में, मगर जिंदगी में जीतने की उम्मीद जिंदा रख, जिंदगी में जीतने की उम्मीद जिंदा रख। वो मंजिल भी सर झुका देगी, वो मंजिल भी सर झुका देगी जब दमदार तेरी तैयारी होगी, वो मंजिल भी सर झुका देगी जब दमदार तेरी तैयारी होगी। मुट्ठी में होगा मुकद्दर तेरा, मुट्ठी में होगा मुकद्दर तेरा।
शुरू करते हैं RAS प्रारंभिक परीक्षा टेस्ट सीरीज नंबर 9। पहला क्वेश्चन है स्क्रीन पे, भारत संघ में विलय हेतु हस्ताक्षर करने वाली राजस्थान के अंतिम राजा कौन थे? भरतपुर के नरेश ब्रजेंद्र सिंह, बांसवाड़ा के नरेश चंद्रवीर सिंह, धौलपुर के नरेश उदयभान सिंह या फिर डूंगरपुर के नरेश लक्ष्मण सिंह। तो अंतिम हस्ताक्षरकर्ता कौन थे भारत विलय पर? तो अंतिम हस्ताक्षरकर्ता कर्ता जो थे वो धौलपुर नरेश उदयभान सिंह थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, किस दुर्ग का निर्माण, किस दुर्ग का निर्माण प्रतिहार शासक नागभट्ट प्रथम द्वारा करवाया गया? सुवर्णगिरी, नाहरगढ़, सिवाना या शेरगढ़? तो ये दुर्ग था सुवर्णगिरी दुर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, परिमाणात्मक साख नियंत्रण विधि के अंतर्गत रिजर्व बैंक द्वारा कौन सा उपाय नहीं अपनाया जाता? सीआर तथा एसएलआर में परिवर्तन, साख को कुछ क्षेत्र तक सीमित करना, रिवर्स रेपो दर में परिवर्तन या रेपो दर में परिवर्तन। तो कौन सा उपाय नहीं अपनाया जाता? साख को कुछ क्षेत्रों तक सीमित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, निम्न को सुमेलित कीजिए। एक तरफ आपको दे रखी है बावड़ियां और एक तरफ दे रखा स्थान। केला बावड़ी, रतन बावड़ी, तापी बावड़ी और चमना बावड़ी। इनको आपको मिलान करके बताना है कि कौन सी बावड़ी कहाँ पे है। तो अगर इनका मिलान देखें तो आप देख सकते हैं कि ये जो केला बावड़ी है, केला बावड़ी है ये तो है डूंगरपुर के अंदर, रतन बावड़ी है सिरोही में, तापी बावड़ी है जोधपुर में, चमना बावड़ी है भीलवाड़ा के अंदर। तो यहाँ से जब आप ऑप्शन का सही चयन करेंगे तो ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, सास बहू मंदिर नागदा उदाहरण है। सास बहू मंदिर नागदा उदाहरण है गुर्जर प्रतिहार शैली का, भूमिजा शैली का, सोलंकी शैली का या पंचायतन शैली का। तो ये है गुर्जर प्रतिहार शैली का। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, निम्न में से असत्य कथन है। पहला है चोल दक्षिण भारत के राजवंशों में प्राचीनतम है। नवीं शताब्दी में चोल सत्ता का पुनरुत्थान हुआ जिसका श्रेय विजयालय को प्राप्त है। तकलोम के युद्ध में राष्ट्रकूट शासक कृष्ण तृतीय ने चोल शासक परांतक प्रथम को हराया या संत रामानुजा राज रामानुजाचार्य राजराज प्रथम के समकालीन थे। तो ये कौन से कथन सही है, गलत कौन सा कथन है? तो चार नंबर गलत रहेगा इसका ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर्षवर्धन तथा पुलिकेशन द्वितीय के मध्य नर्मदा नदी के किनारे ऐतिहासिक युद्ध हुआ जिसमें पुलिकेशन द्वितीय विजित हुआ। इस युद्ध की जानकारी का प्रमुख स्रोत क्या है? तो प्रमुख स्रोत है इसका ऐहोल अभिलेख, ऐहोल अभिलेख। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, किस चोल शासक की मृत्यु कोप्पम युद्ध के समय युद्ध भूमि में ही हुई थी? तो वो चोल शासक कौन से थे? राजाधिराज प्रथम, जिनकी मृत्यु युद्ध भूमि में ही हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पल्लव शासकों के समय केंद्रीय शासन में रहस्य रहस्यादिवाद का कार्य क्या था? रहस्यादिवाद का कार्य क्या था? इसका कार्य था प्रमुख विषयों में मंत्रणा हेतु विशेष दल। रहस्यवादीवाद का जो कार्य था पल्लव शासकों के समय वो था प्रमुख विषयों में मंत्रणा हेतु विशेष दल। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, किस चालुक्य शासक ने ईरान के शाह खुसरो द्वितीय के दरबार में अपना राजदूत भेजा था? किसने भेजा था? तो वो थे पुलिकेशन द्वितीय के द्वारा भेजा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, संसद में जिन प्रश्नों का उत्तर मौखिक दिया जाता है और उसके बाद पूरक प्रश्न पूछे जाने जा सकते हैं, क्या कहलाते हैं? जिनका उत्तर मौखिक होता है उसके बाद पूरक प्रश्न पूछे जाते हैं, तो ऐसे प्रश्नों को बोलते हैं तारांकित प्रश्न। क्या बोलते हैं? तारांकित प्रश्न। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा प्रस्ताव राज्यसभा में प्रस्तुत नहीं किया जाता? अविश्वास प्रस्ताव, विश्वास प्रस्ताव या स्थगन प्रस्ताव? तो ये तीनों ही प्रस्ताव राज्यसभा में प्रस्तुत नहीं किए जाते। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, संसद का कोई सदस्य कितने दिन लगातार कितने दिन लगातार सदन के अधिवेशन से बिना बताए अनुपस्थित हो तो उसका स्थान रिक्त हो सकता है? तो कितने दिन? साठ दिन तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, सदनों के बारे में मंत्री और महान्यायवादी के अधिकार के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सही कथन है वो छांटने हैं मंत्री और महान्यायवादी के संबंध में। पहला कथन दे रखा है, अनुच्छेद अट्ठासी में ऐसा प्रावधान है। दूसरा है, भारत का महान्यायवादी सदन की कार्रवाई तथा दोनों सदनों की संयुक्त बैठक में भाग ले सकता है। कोई मंत्री जो किसी एक सदन का सदस्य है दूसरे सदन में भागीदारी व मतदान कर सकता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि ये जो सी ऑप्शन है वो यहाँ गलत है, ए और बी दोनों सही हैं, तो इसका आंसर रहेगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, लोकसभा में मंत्री परिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव सबसे पहले किस नेता के द्वारा रखा गया? तो ये नेता थे सबसे पहले जिन्होंने रखा था Acharya J B Kripalani. Next question है स्क्रीन पे, किस समिति की सिफारिश पर पंचायत उपबंध अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे बनाया गया? तो कौन सी वो समिति थी? दलीप सिंह भूरिया समिति की सिफारिश पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोतों से ऊर्जा उत्पादन करने हेतु नवीन एवं नवीनीकरण ऊर्जा मंत्रालय भारत सरकार की नोडल एजेंसी कौन सी है? नवीन और नवीनीकरण ऊर्जा मंत्रालय की नोडल एजेंसी कौन सी है? तो नोडल एजेंसी है राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम लिमिटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, किसी वस्तु एवं सेवा के मूल्य की गणना उनके आधार वर्ष की कीमतों पर की जाती है, उसे क्या कहते हैं? तो उसको बोलते हैं वास्तविक जीडीपी, वास्तविक जीडीपी। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, स्थिर कीमतों पर, स्थिर कीमतों पर देशी मुद्रा के इकाई मात्रा के बदले प्राप्य किसी एक देश की विदेशी मुद्रा की मात्रा को क्या कहते हैं? एक देश की विदेशी मुद्रा की मात्रा को क्या बोल, बोलते हैं स्थिर कीमत पर? तो उसको बोलते हैं वास्तविक विनिमय दर, वास्तविक विनिमय दर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम समुद्री तरंग विद्युत संयंत्र कहाँ स्थापित है? तो भारत का पहला जो समुद्री तरंग विद्युत संयंत्र है वो विझिंजम केरला के अंदर स्थापित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, निम्न में से मोनोजाइट के सर्वाधिक भंडार किस राज्य में पाए जाते हैं? तो मोनोजाइट के सर्वाधिक भंडार केरला में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हजीरा विजयपुर पाइपलाइन का निर्माण किसके द्वारा किया गया है? हजीरा विजयपुर पाइपलाइन, तो इसका निर्माण किया गया है गेल के द्वारा। नेक्स्ट है, बीकानेर के पलाना में पाए जाने वाला कोयला किस युग का है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये। धारवाड़, गोंडवाना, टर्सरी या नियोजोइक? तो बीकानेर के पलाना में जो कोयला पाया जाता है वो टर्सरी युग का है। नेक्स्ट है, बारां जिले में अंता विद्युत परियोजना की प्रथम इकाई कब प्रारंभ की गई? तो बारां के अंदर अंता विद्युत परियोजना की प्रथम इकाई 1989 में प्रारंभ की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्णकहीनता एक अप्रभावी लक्षण है। अगर एक वाहक पिता व एक वाहक माता की कुल संतान हो तो कितने प्रतिशत संतानें एल्बिनो होगी? तो कितने प्रतिशत होगी? 25 प्रतिशत संतानें जो है एल्बिनो होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, जैविक प्रक्रियाओं को विद्युत सिग्नल में कौन बदलता है? तो जैविक प्रक्रियाओं को विद्युत सिग्नल में बदलते हैं जैव संवेदक। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, किस देश को किस देश को आसियान के ग्यारहवें सदस्य के रूप में शामिल करने की सैद्धांतिक स्वीकृति नवंबर 2022 को दे दी गई? तो वो देश कौन सा है? पूर्वी तिमोर। पूर्वी तिमोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा जारी अधिसूचना के अनुसार जीएसटी मुनाफाखोरी से जुड़ी सभी शिकायतों की जांच किस संस्था द्वारा की गई है? तो ये संस्था है भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, मुख्यमंत्री निःशुल्क यूनिफॉर्म वितरण योजना का शुभारंभ कहाँ व कब हुआ है? तो इसका शुभारंभ जो है यूनिफॉर्म योजना का 29 नवंबर 2022 जयपुर से हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, अरिटापट्टी अरिटापट्टी किस राज्य द्वारा प्रदेश का पहला जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया है? तो ये है तमिलनाडु के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, नासा द्वारा 2025 में लॉन्च किए जाने वाले आर्टेमिस थ्री का संबंध किससे है? तो इस थ्री का संबंध है अंतरिक्ष यात्रियों को चंद्रमा की सतह पर उतारना। अंतरिक्ष यात्रियों को चंद्रमा की सतह पर उतारना। नेक्स्ट है लोक देवता लोक देवता अमराजी भगत मतलब अनगढ़ बावजी का पेनोरमा कहाँ बनेगा? तो अनगढ़ बावजी का पेनोरमा बनेगा दौलतपुरा चित्तौड़गढ़ के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, रॉकी पर्वत से उद्गम और मेक्सिको की खाड़ी में गिरने वाली टेक्सास व मेक्सिको के मध्य सीमा का निर्धारण करने वाली नदी है। तो इस नदी का नाम कौन सा है? ये नदी है रियो ग्रांडो नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, निम्न में से सत्य कथन है। पहला कथन दे रखा है, अपलेशियन एक प्राचीन वलित पर्वत है। रॉकी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी माउंट मैकिनले है। सिएरा निवेदा पर्वत संयुक्त राज्य अमेरिका में है। तो सभी कथन क्या है? सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, शोभालाल गुप्ता द्वारा, शोभालाल गुप्ता द्वारा किस संस्थान पर हरिजनी एवं भीलों के विकास हेतु एक आश्रम की स्थापना की गई थी? हरिजनों के लिए और भीलों के विकास हेतु एक आश्रम की स्थापना की गई थी शोभालाल गुप्ता द्वारा। तो वो स्थान कौन सा है? वो स्थान है सागवाड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, राजस्थान के किस दुर्ग की आकृति, राजस्थान के किस दुर्ग की आकृति सूप के छाजले के समान है, जहां राजा जी का कुआं है और ये कछुआ वंश की प्रारंभिक राजधानी थी? वो कौन सा दुर्ग है? जयगढ़, नाहरगढ़, दौसा या बाला का दुर्ग? तो उस दुर्ग का नाम है दौसा का दुर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, निम्न कथनों पर विचार कर सही कथन बताएं। पाबूजी का प्रमुख स्थान, पाबूजी का प्रमुख स्थान कोलूमंड है, जहां चैत्र अमावस्या को मेला लगता है। सुरसुरा, ब्यावर, सेदरिया, भावती ये स्थान वीर तेजाजी के थानों से संबंधित है। देवनारायण जी जिनका नाम उदय सिंह था, सवाई भोज और सेडू के पुत्र थे। तो निम्न में से कौन से कथन है? सभी कथन सही हैं। पाबूजी का प्रमुख स्थान कोलूमंड है, चैत्र अमावस्या को मेला लगता है। सुरसुरा, ब्यावर, सेदरिया, भावती ये वीर तेजाजी से संबंधित है। और देवनारायण जी जिनका बचपन का नाम था उदय सिंह, सवाई भोज और सेडू के पुत्र थे। तो सभी कथन यहाँ क्या है? सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, किस देवी की पीठ की पूजा अर्चना की जाती है और अग्रभाग की नहीं? बारां जिले के सोरठा गांव में इनका प्राचीन मंदिर है, जहां माघ शुक्ला गधों का मेला भी लगता है। तो वो कौन सी देवी है? केला देवी, ब्राह्मणी देवी, आवड़ माता या जमुआई माता? तो उस देवी का नाम है ब्राह्मणी देवी। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, राजस्थान की मत दो प्रमुख शाखाएं, एक है बैरागी पंथ जो राताडूंगा के अंदर है, एक मान पंथ जो महामंदिर जोधपुर के अंदर है। तो वो कौन से संप्रदाय से संबंधित है? तो ये है नाथ संप्रदाय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमीरजी जाट, हमीरजी जाट और रूपा जी के घर जिनका जन्म हुआ, आश्विन शुक्ला सप्तमी को 24 वर्ष में जीवित समाधि ले ली और दिल्ली सुल्तान सिकंदर लोदी ने इन्हें भूमि प्रदान की। ऐसे कौन से संत थे? संत दादू जी, संत हरिदास जी, संत पीपा या जसनाथ जी? तो ये थे जसनाथ जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, निम्न को सुमेलित कीजिए। नेपानगर, सिंह भूमि, राउरकेला और बेंगलुरु किससे संबंधित है वो आपको मिलान करके आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर यहाँ थ्री टू आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, राज्य की प्रथम सिंचाई परियोजना कौन सी है जिसमें केवल फुहारा सिंचाई पद्धति है? केवल फुहारा सिंचाई पद्धति है तो वो है नर्मदा नहर परियोजना, नर्मदा नहर परियोजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, निम्न में से कौन से अनुच्छेद में लोकसभा और विधानसभा में अनुसूचित जाति और जनजाति को दिए गए आरक्षण की अवधि बढ़ा दी गई है? तो वो कौन से अनुच्छेद हैं? तो वो अनुच्छेद है 330 और अनुच्छेद 332। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्ति न्यायाधीश की पेंशन किस व्यय पर भारित होती है? तो वो पेंशन जो है किस व्यय पर भारित होती है? भारत की संचित निधि से। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, निम्न में से कौन से कथन सही हैं? पहला कथन है प्राथमिक प्रदूषक द्वितीय प्रदूषक की अपेक्षा अधिक हानिकारक होता है। प्राथमिक और द्वितीय प्रदूषक समान हानिकारक होते हैं। द्वितीय प्रदूषक प्राथमिक प्रदूषक की अपेक्षा अधिक हानिकारक होता है। डीडीटी एक द्वितीय प्रदूषक है। तो कौन सा कथन सही है? द्वितीय प्रदूषक प्राथमिक प्रदूषक की अपेक्षा अधिक हानिकारक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, एक तस्वीर की तरफ, एक तस्वीर की तरफ संकेत करते हुए एक आदमी कहता है कि तस्वीर में औरत, तस्वीर में औरत मेरे भांजा की दादी है। तस्वीर में जो औरत है वो मेरे भांजा की दादी है और उसका बेटा मेरी बहन का जेठ या देवर है। यदि उसकी बहन की कोई और बहन नहीं है तो तस्वीर में औरत का उस आदमी की बहन से संबंध है। तो सबसे पहले क्वेश्चन को गौर से पढ़ें, रीजनिंग के क्वेश्चन है ये। इसने क्या बोला है कि तस्वीर में औरत मेरे भांजा की दादी है। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये एक तस्वीर है। ये जो तस्वीर है इस तस्वीर में जो औरत है वो मेरे भांजा, ये मैं खुद, और ये मेरा भांजा, ये भांजा है, भांजा की क्या है, दादी है, मतलब बहन की सास है। और उसका बेटा मेरी बहन का जेठ या देवर, किसका बेटा, इस तस्वीर में जो औरत है उसका जो बेटा है वो मेरी बहन का या तो देवर है या जेठ है। यदि उसकी बहन की और कोई बहन नहीं है, मतलब जो भाई था उसकी एक ही बहन है, तो तस्वीर में औरत का आदमी की बहन से क्या संबंध है, वो उसकी क्या है, सास है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, A B C D E F G एक वर्ताकार घेरे में बैठकर ताश खेल रहे हैं। अब इस प्रकार के क्वेश्चन सीटिंग व्यवस्था के होते हैं, तो ये टोटल कितने व्यक्ति है, जी तक है, वन टू सेवन व्यक्ति है, थ्री फोर फाइव सिक्स और सेवन। अब सबसे पहले क्या बोलता है, एफ जी के दाईं ओर दूसरा है, तो सबसे पहले आपको क्या है, दूसरे व्यक्ति को बिठाना होता है। एफ जी के दाईं ओर है, मतलब सबसे पहले जी बैठेगा। अब जी के दाईं ओर कौन बैठा है, एफ बैठा है। लेफ्ट राइट करेंगे तो इधर वाला भाग दाएं, इधर वाला भाग दाएं, और जी के दूसरा बैठा है तो वन टू, यहाँ पे कौन बैठा है, एफ बैठा है। It's okay. उसके बाद क्या है, बी एफ का पड़ोसी है, बी जो है वो एफ का पड़ोसी है लेकिन सी का नहीं है। इसका मतलब है बी यहाँ या तो यहाँ बैठेगा या यहाँ बैठेगा, लेकिन सी का पड़ोसी नहीं है। इसने बोला सी का पड़ोसी नहीं है तो यहाँ नहीं बैठ सकता, तो बी यहाँ बैठेगा, ठीक है। उसके बाद क्या बोला है, ई जो कि सी का पड़ोसी है, तो ई जो सी का पड़ोसी है, ई जो क्या है, सी का पड़ोसी है, तो ई जो है वो सी के यहाँ बैठेगा या यहाँ बैठेगा, अब कंफर्म नहीं है कहाँ बैठेगा, आगे चलते हैं। उसके बाद है जी के, ई जो है वो सी का पड़ोसी है और जी के दाईं ओर चौथे स्थान पर है, तो जी के दाईं ओर चौथे स्थान पर है, वन टू थ्री फोर। और ये जो ई, ई जो है वो सी का पड़ोसी है, ई जो है, ई जो है सी का पड़ोसी है, सी अब कहाँ है ये पता नहीं है, और जी के दाईं ओर चौथे स्थान पर है, जी के दाईं ओर वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पे कौन बैठा है, ई बैठा है, ठीक है। डी ई और ए के बीच में बैठा है, डी जो है वो ई, ई और ए के बीच में बैठा है, तो यहाँ कौन बैठ जाएगा, डी। बच गया कौन, सी, सी यहाँ बैठेगा। हमसे क्या पूछा है, जी के बाईं ओर चौथे स्थान पर कौन है, जी के बाईं ओर चौथे स्थान पर कौन है, तो वन टू थ्री फोर, तो यहाँ हमारा जो आंसर रहेगा वो सी रहेगा। कौन है, सी है, आंसर हमारा सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, लड़कों की एक पंक्ति में मोहन बाएं छोर से बीसवां और दाएं छोर से बारहवां है। उस पंक्ति में प्रताप दाएं छोर से पंद्रहवां है। मोहन और प्रताप के बीच कितने लड़के बैठे हैं? इस प्रकार का जब भी क्वेश्चन पूछा जाए तो दोनों की पोजीशन आपको एक रखनी है, ठीक है ना। दोनों की पोजीशन आपको क्या रखनी है, एक रखनी, या तो दोनों के बाएं बाएं भाग लेने या दोनों के दाएं दाएं भाग लेने। तो अब देखो यहां पर देखेंगे कि एक जो है बायां तो एक का ही दे रखा है, दायां दोनों का दे रखा है। दायां जो है एक बंदा दाईं ओर से कौन से स्थान पर बैठा है, पंद्रहवें स्थान पर, और एक व्यक्ति दाईं ओर से बारहवें स्थान पर बैठा है। दोनों को एक डायरेक्शन में लेना है, या तो दोनों के दाएं भाग लो या दोनों के बाएं भाग लो। अब देखो इनके बीच में कौन कौन बैठा है, तो एक तो तेरह नंबर बैठा है और एक चौदह नंबर बैठा है। तो बीच में कितने लड़के बैठे हैं, दो ही तो बैठे हैं। अरे भैया एक बारह पर बैठा है, एक पंद्रह पर बैठा है, तो तेरह और चौदह दो ही हुए ना बीच में। तो आंसर हमारा क्या रहेगा, बी ऑप्शन रहेगा। पचासवां को उनचास फोर्टी नाइन क्वेश्चन देखते हैं लास्ट में, दो क्वेश्चन और बचे हैं। एक बार सोशल मीडिया पर शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। RAS प्रारंभिक परीक्षा से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण टेस्ट सीरीज आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट उपलब्ध करवा रहे हैं। फोर्टी नाइनवा क्वेश्चन है, चार लाल तीन पीली दो हरी डिस्कों को एक पंक्ति में कितने प्रकार से व्यवस्थित किया जा सकता है यदि एक ही रंग की डिस्को में कोई अंतर नहीं हो। अब देखो चार लाल है, तीन पीली है, दो हरी डिस्क है, उसको एक पंक्ति में कितने प्रकार से व्यवस्थित किया जा सकता है यदि एक ही रंग की डिस्क में कोई अंतर नहीं हो। इस प्रकार का जब क्वेश्चन पूछा जाता है तो यहाँ पर हमें फैक्टोरियल व्यवस्था को लेते हैं। तो टोटल जो गेंदे है वो कितनी हो गई है, डिस्कें हो गई है नौ, चार तीन सात नौ। एक तरफ है हमारे पास चार फैक्टोरियल, एक तरफ है तीन फैक्टोरियल, एक तरफ है टू फैक्टोरियल। इसको जब ओपन करते हैं तो ये होता है नौ आठ सात छः पाँच, ऐसे लिखते जाते हैं, ठीक है ना, ऐसे लिखते जाएंगे तीन दो एक, और इसको फिर चार तीन ऐसे लिखेंगे, इसको तीन दो दो एक। इसका जब सॉल्यूशन कर देंगे, सॉल्यूशन करने के बाद हमारा जो फाइनल आंसर आ जाएगा बारह सौ साठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, आठ व्यक्तियों की समिति में कितने प्रकार से एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष चुन सकते हैं, ये मानते हुए कि एक व्यक्ति एक से अधिक पद पर नहीं रह सकता।
इसका मतलब टोटल व्यक्ति कितने हैं? आठ। इसमें से एक अध्यक्ष चुनना है, तो अध्यक्ष चुनने के प्रोबेबिलिटी तो कितनी है? आठ। आठ में से कोई भी बंदा अध्यक्ष चुन सकते हैं। जब आपने अध्यक्ष चुन दिया है उसको साइड में कर दें, पीछे कितने बंदे बच गए? सात बंदे बच गए। सात में से आपको उपाध्यक्ष चुनना है, तो उपाध्यक्ष की प्रोबेबिलिटी कितनी है? सात। दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे कितना? 56। तो हमारा आंसर कितना रहेगा? 56 रहेगा, तीन नंबर ऑप्शन रहेगा। तो यहाँ पे हमारा टेस्ट फिनिश होता है। तो ये था RAS प्रारंभिक परीक्षा 2023 की तैयारी करने वाले सभी युवागण के लिए BAGDWA EDUCATIONAL PlATFORM के द्वारा daily free of cost test series उपलब्ध करवाई जा रही है। ज़्यादा से ज़्यादा युवागण के साथ इस टेस्ट को शेयर करें, सोशल मीडिया पर शेयर करते रहें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल के प्रेस को नोट करें। फिर मिलते हैं न्यू टेस्ट सीरीज के साथ, न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।